ओके हेलो चैटर्स माई नेम इस रोई तैन यूर वाचिंग रसल चैटर तो गैज आज की इस एपिसोड में बात करेंगे रिसेंट ले वे रॉब रैंड के लाइव इवेंट के बारे में जो कि उता एक बार फिर से केप टाउन में लेकिन इस बार अलग मैचेस के सांद जहा करते हैं फर्स मैच यहां पर देखने को मिलता है इंटर कॉंटिनेंटल चैंपिन सेथ फ्रॉलिंस फिन बैलर वर्स बोड एलस एकसल मतलब की मिस्टर आस की बीच जीत यहां पर होती है साथ फ्रॉलिंस फिन बैलर के लिए फैंस की तरफ समय काफी ज्यादा सपोर्ट नाम करते हैं इसके बाद अगला मैच होता है चैंपरशिप के लिए वही से मैच सेट्रिक अलेक्जेंडर वर्स जूगुला को हरा दिया और अपनी चैंपरशिप को भी रीटेन कर लिया नेक्स मैच यहां पर होता है मैट हार्डी एंड ब्रेवायट वर्स सेमस और सेजार नेक्स मैच यहां पर होता है वुमस जी विजन से जो कि था एक्टरबल थ्रेट मैच आसका वर्स साशा बैंक्स वर्स बेली के बीच इस मैच में यहां पर जीत होती है आसका की जब वो अपना समीशन मूव लगाती है बेली के ओपर और इस पर बेली टैप आउट कर देती next मैच यहां पर होता है rocket women's championship के लिए जो की था Nya Jax vs Mandy Rose की भी ज़ाँ पर Nya Jax ने हरा दी मैंधी रोज को और अपनी Rocky women's championship को भी रिटेन कर लिया अब आता है शो का main event में है जो की था Samoa Joe vs Roman Reigns की भी जो कर समाय जो ने काफ़ अच्छी तरह के से हील का rol play किया लेकिन मैच में जीत होती है रोमन रेंज की जब वो समचियों को लगाते हैं स्पेर और इस मैच को अपने नाम करते हैं लेकिन मैच के दुरान रोमन रेंज के मातिस से खून भी निकलता है और शायद ये खून उसलिए से निकला जैसके मैं रेसे में 34 में देखा था और शायद मैच के वरान समा जो से कभी गल्ती से वहाँ पर एटक हो गया जिसके चलते रोमन रेंज का वहाँ पर खून निकला तो जैसरी कि हम लोग देंकते हैं जो भी सुपर्स्टार अगर है और एक कुछ टैम में जल्दी से ठीक हो जाएगी जैसे कि हमने तो देखा रैसल में 34 में तरचा तक खुन निकलने के बात भी रोमन रेंज अगली रॉक एपिसोड में तो यह उसके सामने तो कुछ भी नहीं है और रोमन रेंज इससे बहुत जल्दी रिकावर हो जाएंग झालो